कि 8 अगस्त तीन में 12 बजे जितने उत्तर परदेश में तादियादार हैं, वो टियेम लखनों को मेमुरेंडम दे, तादिया हमारे यहां बच्चा भी सर्पर रख्के जाता है, पूढ़ा भी सर्पर रखे जाता है, जो तादिया अचूरे को उठता है, उत्तर परदेश सरक कर लिए अजय है को हिंदु और मुसलमान तनादे को हिश्तियार करने की절קिया घर सो मजद नीकाल सकते हैं तो हम घर से ताद्य को औरी निकाल सकते है पसला बोर्ट की यहांगोब वहदेदारान की जो इस वक्त मिचिंग हुई उसके अंदर कई अहम फैसले लिए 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 और जो हमारा सबसे अहम फैसला है जो इस वक्त मैं बताने जा रहा हूँ आपको जो सबसे इंपार्टन फैसला है जो बात निकर के आए करेंगे के डीजीपी साब के बयान की भरपूर तरीके से मदम्मत की है आज इंडिया शिया पसला बोल और मैं आल इंडिया शिया पसला बोल की तरफ से आप तमाम हदरास से मीडिया के दिम्मेदारां से यह कहना चाहता हूं कि 8 अगस्ट को दिन में 12 बजे जितने उत्तर पर परदेश के मुखमंद्री तक जाए 8 तिसमबा 8 अगस्ट 12 बजे दिन में डीजीपी के खिलाएं को मुमरेंदम दे उत्तर परदेश के मुखमंद्री को लिखके ताके वो अप्ला इस बयान को वापस लें इसके अलावा यह जो पूरी गाइडलाइन है इस गाइडलाइन क कहके हिंदू और मुसल्मान तरह देश को इस्तियार करने की बात की गई है इडी जी अलों का कहना है कि जो रियालिटी वही उसमें दिखी गई है कभी इस तरीखे के आदादी और से आज तक कि महरम को लोगे इस तरीखे की गाइडलाइन नहीं आए अगर कोवीड गाइड की बात थी तो बेशा कोविद गाइड लाइन का हमें इतराम करते हैं कोविद गाइड लाइन का कभी कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोविद गाइड लाइन का पालन हुआ है और जब दस तरीके दर कोविद गाइड लाइन का पालन किया गया मगर तादिया हमारे यहां बच्चा भ तो हम घर से मयत निकाल सकते हैं, तो हम घर से तादिय को नहीं निकाल सकते हैं, लेहाद तादिया जुरूस की शेकल में नहीं जाता है, जो लोग गुम्राश कर रहे हैं, कि तादिया का जुरूस, तो प्रोसेशन जब सब के नहीं निकल रहे हैं, तो हम प्रोसेशन की बात ही झालने लिए कर रहे हैं तादीया एक घर से एक निकलता है और एग दिखाने जाता है मुछ्तलिफ लिए यह की सियासी ताखतों को हथ है जो पैङन दिया गाएं देखिए इसके पीछे को अभी है मुक्तरपरदेश के मुखमेंतरी कि योगी आधितनाजी से जल्दी मुलाखात करने वाले हैं और मुलाखात करेंगे देखते हैं इसके अंदर किसका हाथ है यह आपके सामने जल्दी आ जाए कोई रियलिटी नहीं है रियलिटी क्या है उसके अंदर क्या रियलिटी उनका पुरा बयान मैंने भी सुना है एडिजी एलो साब का जो बयान है सबी एहम खबरों के लिए न्यूज मेक्स को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकोन को सरूर डबाए लाइक, शेर, कमेंट करना ना भूले